नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। आज हम बात कर रहे हैं भारत द्वारा की गई सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू के बारे में। जी हाँ, 14 फरवरी को जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सीआरपीएफ के करीब 40 से 42 जवान शहीद हो गए थे और पूरे पूरा देश उनकी शहादत का बदला चाहता था और किस तरीके से उसका बदला Indian Air Force ने लिया हम आपको बताते हैं। जी हाँ, Indian Air Force ने मंगलवार सुबह तड़के साढ़े तीन बजे पाकिस्तान के अधिकृत कश्मीर में घुसकर करीब 1000 किलो बम गिराए और 200 से 300 आतंकवादी मार गिराए। इसी के साथ खबर ये आ रही है कि बारह बारह मिराज 2000 लड़ाकू विमान पाकिस्तान में घुसे थे और उन्होंने बमबारी शुरू की। साढ़े तीन बजे उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया और इसके साथ ही वो करीब 200 से 300 लोगों को मारकर और जैश ए मोहम्मद के कई अहम कैंप तबाह कर भारत भारत सही सलामत वापस लौट आए। आइए आपको बताते हैं इसको लेकर बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ और क्रिकेट जगत के कुछ महान हस्तियों ने क्या रिएक्शन दिए। Anupam Kher ने ट्वीट कर लिखा, भारत माता की जय। बता दें कि आज सुबह तीन बजे भारतीय वायुसेना के मिराज लड़ाकू विमानों के एक ग्रुप ने सीमा पार में जैश के कैंप पर बम बरसाए। वहीं अभिनेता और राजनेता परेश रावल ने लिखा, एक खूबसूरत सुबह, नरेंद्र मोदी सर को हमारी आर्मी का धन्यवाद, जय हो। वहीं क्रिकेटर Sehwag ने लिखा कि बॉयज प्लेड वेल, जय हिंद। एक्टर Abhishek Bachchan ने लिखा कि मैं नमस्कार करता हूं और साथ ही उन्होंने तिरंगे की फोटो लगाई। Ajay Devgn ने लिखा, mess with the best, die like the rest, salute Indian Air Force, Narendra Modi. और क्रिकेटर गंभीर ने कहा कि जय हिंद Indian Air Force. एक रिपोर्ट के मुताबिक 12 मिराज 2000 लड़ाकू विमान पाकिस्तानी सीमा में घुसे थे और उन्होंने करीब 1000 किलो बम बरसाए और जैश ए मोहम्मद के कई कैंप तबाह कर दिए और 200 से 300 आतंकवादियों को ढेर कर दिया। साथ ही पाकिस्तानी मीडिया ये कह रही है कि भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमान पाकिस्तान में तो घुसे थे, पर पाकिस्तान वायुसेना से उन्हें जब मुंहतोड़ जवाब मिला तो भारतीय वायुसेना के विमान जल्दबाजी में वापस बालाकोट से ही वापस लौट गए। और साथ ही साथ पाकिस्तान ये भी कह रहा है कि भारत ने एलओसी का उल्लंघन किया है और इसका उसको जवाब देना पड़ेगा। बालाकोट अटैक की लाइव अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल इन खबर पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।